नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम आपको जो है लेटेस्ट एमपीपीएससी द्वारा जारी किए हुए कैलेंडर के बारे में बताना चाहेंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेशंस जो भी आते हैं मिलते रहेंगे। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम उससे संबंधित जितने भी सब्जेक्ट है उनके ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं। तो आइए आज हम बात करते हैं एमपीपीएससी एग्जाम कैलेंडर के बारे में, जो कि एमपीपीएससी के द्वारा जारी किया गया है और क्यों इंपॉर्टेंट है एग्जाम कैलेंडर। तो ये तीन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, अर्थात हम बात करें एमपीपीएससी, इन्होंने जो एग्ज़ाम आयोजित की थी तो इससे 2019, 2020 और 2021 तीन साल के जो पीएससी है उसके बारे में क्लियरिटी आ रही है। क्योंकि एमपीपीएससी जो 2019 का एग्ज़ाम हुआ था उसका पीटी यानी कि प्री प्रिलिमिनरी टेस्ट भी हो चुका है, उसका रिजल्ट आ चुका है, मेंस भी हो चुका है, लेकिन अभी तक जो है फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। तो फाइनल रिजल्ट कब तक आ जाएगा तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि दिसंबर 2021 में फाइनल रिजल्ट आएगा, then उसके बाद इंटरव्यू और फिर अंतिम लिस्ट आएगी। तो यहाँ पर 19 के लिए ये इंपॉर्टेंट बात थी। अब जो 2020 का हाल ही में जो 25 जुलाई 2021 को प्री एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। तो यहाँ पर भी हमें जानकारी दी गई है कि जो प्री रिज़ल्ट है जो भी सिविल सर्विस और वन सेवा परीक्षा है दिसंबर 2021 में इसका रिज़ल्ट आ जाएगा और अप्रैल में मुख्य परीक्षा होगी, then इसके बाद फिर जो भी रिज़ल्ट आएगा, इंटरव्यू होगा और फिर फाइनल लिस्ट आएगी। और जो अब बात करते हैं 2021 की, तो जो है अभी तक इसका नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो ये जो है शुरुआत से जो स्टूडेंट एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दिसंबर 2021 में इसका नोटिफिकेशन आएगा। एग्जाम की डेट जो है 24 अप्रैल को निर्धारित की गई है। सेवा जो भी सिविल सर्विस है, राज्य सेवा परीक्षा और वन सेवा परीक्षा, और मई में जो है रिजल्ट आएगा। Then इसके बाद जो है इन इन डेट्स को मुख्य परीक्षा होगी, मेंस एग्जाम होगी, मेंस का रिजल्ट आएगा, साक्षात्कार जो भी इंटरव्यू होते हैं और लास्ट लिस्ट का जो है एक इन्होंने जो है पूरा शेड्यूल बना के दिया हुआ है। तो हमारी जो है सिलेक्शन प्रोसेस है या फिर हमारी जो तैयारी की स्टेज है उसमें ये हमें काफ़ी हद तक हेल्पफुल रहेगा, जिसका कि हम इंतज़ार कर रहे थे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.